नमस्कार दोस्तों, wealth sky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करेंगे BANK NIFTY के ऑप्शन डाटा के बारे में। जी हाँ दोस्तों, और देखेंगे कि यहाँ पे कल के लिए हमें कौन सी ट्रेड मिलेगी। अगर BANK NIFTY किसी भी लेवल पे ओपन होता है तो उस लेवल पे हमें क्या करना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि अगर BANK NIFTY आपको छब्बीस हज़ार चार सौ के ऊपर अगर आपको मिलता है तो आप एक शॉर्ट कॉल ले सकते हैं या पुट ले सकते हैं। तो उसका बहुत अच्छा फ़ायदा मिला कि आज BANK NIFTY ऑलमोस्ट जब सुबह छब्बीस हज़ार चार सौ पचास का हाई बना के नीचे गिरा तो वही सौ रुपये की जो पुट थी वो डबल हो गई थी। उसके बाद दोबारा से BANK NIFTY में दोबारा से रिकवरी आई और फिर डे हाई पे जाके बंद हुआ। तो वही चीज़ को हम आज आप देखने की कोशिश करेंगे कि कल के लिए हमें क्या ट्रेड मिल सकती है और उनको हम समझने की कोशिश करेंगे कि ऊपर के लेवल पे हमें क्या करना चाहिए और नीचे के लेवल पे हमें क्या करना चाहिए। तो जल्दी से चलते हैं BANK NIFTY के ऑप्शन डाटा पे और समझने की कोशिश करते हैं। और फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे और जहाँ पे कि मैं आपको बताऊंगा कि BANK NIFTY का डाटा क्या कहता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आज जो BANK NIFTY की जो क्लोजिंग आई है वो आई है छब्बीस हज़ार चार सौ तैंतालीस पे, जो कि करीब है छब्बीस हज़ार पाँच सौ के। तो इसको समझने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे कल के लिए हमें कौन सी ट्रेडें मिलेंगी और किस किस लेवल पे हमें ज़्यादा ध्यान देना है। तो सबसे पहले जैसा कि BANK NIFTY छब्बीस हज़ार पाँच सौ के करीब क्लोज हुआ है जाके, तो हम छब्बीस हज़ार पाँच सौ से ही स्टार्ट करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या हो रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों देख सकते हो आप छब्बीस हज़ार पाँच सौ की अगर मैं पुट की बात करूँ तो यहाँ पे दो लाख इक्यानवे हज़ार का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, करीब करीब छत्तीस हज़ार का आज ही ऐड हुआ है। बट इसके कंपैरिजन में कॉल राइटिंग में यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है, तो कह सकते हैं कि कॉल राइटर हैवी हैं, जो मंदड़िए हैं या जो मंदी करके बैठे हैं वो ज़्यादा हैवी हैं एज़ कंपेयर टू जो तेज़ी करने वाले हैं छब्बीस हज़ार पाँच सौ की की स्ट्राइक पे। अब हम देखते हैं कि जैसा कि छब्बीस हज़ार चार सौ के ऊपर निफ्टी, छब्बीस हज़ार चार सौ के ऊपर BANK NIFTY क्लोज हुआ है, तो छब्बीस हज़ार चार सौ के ऊपर क्या हुआ है, तो छब्बीस हज़ार चार सौ के ऊपर देखते हैं छब्बीस हज़ार चार सौ की जो पुट है वहाँ पे करीब ओपन इंटरेस्ट जो खड़ा हुआ है वो तीन लाख अड़तालीस हज़ार का खड़ा हुआ है, यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा। और वहीं इसके कंपैरिजन में छब्बीस हज़ार पे यहाँ पे आप देख सकते हैं चार लाख चौदह हज़ार का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। यानी कह सकते हैं कि जो मंदड़ियाँ हैं जिन्होंने कॉल बेच रखी है छब्बीस हज़ार चार सौ की, वो इतने कॉन्फिडेंस हैं कि अभी भी वो अपनी जो कॉल है उसको जो सिंपल सी जो शॉर्ट कवरिंग जिसको हम बोलते हैं वो अभी भी नहीं काटना चाह रहे, क्योंकि उनको ये विश्वास है कि BANK NIFTY छब्बीस हज़ार चार सौ के ऊपर परसों के दिन या कल के दिन इतनी जल्दी नहीं टिकेगा, उसके बाद फिर नीचे आ जाएगा।
तो ये चीज़ है। बट अगर देखा जाए यहाँ पे तो छब्बीस हज़ार नीचे छब्बीस हज़ार चार छब्बीस हज़ार का लेवल कह सकते हैं कि BANK NIFTY के लिए बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है कि किसी भी रीज़न से छब्बीस हज़ार के नीचे BANK NIFTY नहीं जाएगा। उसके बाद अगर जो लेवल की बात होती है वो होती है छब्बीस हज़ार दो सौ की। तो किसी भी रीज़न से अगर आपको छब्बीस हज़ार दो सौ के आसपास BANK NIFTY मिलता है तो वहाँ पे आप बाय करिएगा, डेफिनेटली आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा मिल सकता है। और ऊपर की अगर रेंज बताऊं तो आपको कल अगर कोई भी गैप अप ओपनिंग मिलती है और छब्बीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर BANK NIFTY खुलता है तो आपकी जो फर्स्ट कॉल होगी वो शॉर्ट साइड की ही होगी, इतना आप ध्यान से समझ लीजिए। और वो उसका जो टारगेट आपको मिल सकता है नीचे वो मिल सकता है छब्बीस हज़ार चार सौ का। तो सौ पॉइंट का टारगेट आपको ईजिली मिल सकता है। अगर छब्बीस हज़ार चार सौ के नीचे आता है तो आपको छब्बीस तीन सौ तक का टारगेट ईजिली मिल सकता है BANK NIFTY में। तो ऐसा डाटा यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे शो हो रहा है यहाँ पे BANK NIFTY का। अब सपोज कर लीजिए कि अगर छब्बीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर ही BANK NIFTY टिक गया तो फिर क्या होगा दोस्तों। अगर छब्बीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर अगर BANK NIFTY टिक गया तो आप समझ लीजिए कि आठ लाख उनतालीस हज़ार का ये, चार लाख का ये, तीन लाख का ये, तो करीब करीब आप कह सकते हैं पंद्रह लाख का ये ओपन इंटरेस्ट जो मंदी की साइड बना हुआ है, इसमें आप शॉर्ट कवरिंग आते हुए देखोगे। क्योंकि ये जो हफ्ता है बेसिकली ये जो दो दिन है ये बेसिकली एक्सपायरी के दिन है और यहाँ पे अगर बड़ा मूवमेंट आता है तो ये तेज़ी से शॉर्ट कवरिंग को ला सकता है मार्केट में। तो इस चीज़ पे ध्यान रखिएगा, लेवल पे ही ट्रेड करिएगा, लेवल के बाहर जैसे ही आप निकले और स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेड करिएगा। दस से पंद्रह बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस बहुत है BANK NIFTY में। मैं ज़्यादा से ज़्यादा आप तीस पॉइंट का लेके चल सकते हो या फिर ऑप्शन में काम करिएगा, जिससे आपको ये है कि बड़ा लॉस नहीं होगा। कि छब्बीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर अगर BANK NIFTY टिकता हुआ दिखाई देता है तो आपको एक बार अपनी पोजीशन मंदी की साइड से हटा लेनी चाहिए। लेकिन अगर कोई गैप अप ओपनिंग मिलती है, सीधा छब्बीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर खुल रहा है, तो आपको ज़रूर एक शॉर्ट कॉल लेना चाहिए। और नीचे अगर छब्बीस हज़ार दो सौ के नीचे अगर आपको खुलता हुआ दिख रहा है या छब्बीस हज़ार तीन सौ के भी नीचे खुलता हुआ दिख रहा है तो आप एक बार कॉल लेके तेज़ी की पोजीशन बना सकते हैं कि BANK NIFTY में ये डाटा क्लियरली दिख रहा है। जो BANK NIFTY की जो एक्सपायरी की ये लेवल्स बनते हैं वो करीब करीब आप कह सकते हैं छब्बीस हज़ार चार सौ के आसपास के बन रहे हैं। तो फिर क्योंकि कल का ट्रेडिंग सेशन और परसों का ट्रेडिंग सेशन अभी बाकी है, तो इसके बाद ही पता चलेगा कि परसों के दिन BANK NIFTY की एक्सपायरी फाइनली किस लेवल पे होगी। बट ये डाटा जैसा बन रहा है तो वो ऐसा लग रहा है कि छब्बीस चार सौ छब्बीस पाँच सौ के बीच में हो सकती है। बट अगर यहाँ पे अगर कह सकते हैं कॉल राइटर अगर दोबारा से हैवी पड़े तो एक बार नीचे छब्बीस दो सौ तक BANK NIFTY जा सकता है। तो I hope दोस्तों ये डाटा आपको समझ में आ गया होगा। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और Share ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।